T20 विश्व कप का काउंटडाउन शुरू हो चुका है और सभी टीमें अपना जलवा बिखेरने के लिए एक बार फिर तैयार हैं इस वैश्विक टूर्नामेंट के लिए सभी 20 टीमों ने अपनी सर्वश्रेष्ठ टीम चुनी है 2 जून से अमेरिका और वेस्ट इंडीज में होने वाले T20 विश्व कप में कुछ नए खिलाडी अपना प्रभाव छोड़ने के लिए जहां उत्सुक होंगे वहीं कुछ सीनियर खिलाडी अपना दबदबा बरकरार रखना चाहेंगे ऐसे ही ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज मिचल स्टार्क भी अपना दम दिखाने के लिए पूरी तयार है स्टार्क बड़े टूर्नामेंट के खिलाडी माने जाते हैं और पावर प्ले में विपक्षी टीम के लिए मुसीबत खड़ी कर सकते हैं आईए जानते हैं स्टार्क के T20 में रिकॉर्ड कैसे हैं आईपिल इतिहास के सबसे महंगे खिलाडी हैं स्टार्क स्टार्क हाल ही में आईपिल 2024 में हिस्सा लेकर T20 विश्वकप में शामिल होने पहुँचे हैं स्टार्क को इस सीजन के लिए कोलकाता नाइट राइडर्स केके आर ने 24.75 करोड रुपे में खरीदा था जो इस टूर्णामेंट इतिहास की सबसे ज्यादा बोली थी स्टार्क का मौझूदा आईपील के शुरुवाती चरणों में प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा था और वह काफी महंगे साबित हो रहे थे लेकिन उन्होंने प्लेओफ मुकाबलों में दमदार प्रदर्शन किया और केके यार को आईपील का खिताब दिलाने में अहम भूमिका निभाई आईपील में 8 साल बाद वापसी करने वाले स्टार्क ने शुरुवाती 9 मैचों में सिर्फ 7 विकेट लिये थे उन्होंने वान खेडे मैदान पर मुंबई इंडियन्स के खिलाफ मैच अपनी प्रतिभा की जलक दिखाई और फिर प्ले ओन उफ और फाइनल में अपनी गेंदबाजी से टीम को चैंपियन बनने में अहम योगदान दिया पावर प्ले और डेथ ओवरों में काफी शिकार करते हैं स्टार्क माना जाता है कि टीट्वेंटी बल्ले बाजों का खेल है जिसमें गेंदबाज के लिए ज्यादा कुछ नहीं होता लेकिन स्टार्क जैसे गेंदबाज उन खिलाडियों में शामिल हैं जो अपनी धारदार गेंदबाजी से किसी भी टीम के होसले पस्त कर सकते हैं स्टार्क का टीट्वेंटी में रिकॉर्ड कुछ ऐसा है जो सभी टीमों की नींद उड़ा सकता है 2022 से अब तक स्टार्क ने टीट्वेंटी प्रारूप में कुल पच्चा से स्पाज 5 ओवर गेंदबाजी की है जिसमें 810 रन देकर 31 विकेट जटके हैं इस दोरान स्टार्क का एकोनॉमी रेट 9.4 का रहा है फेज के अनुसार देखें तो स्टार्क पावर प्ले और डेथ ओवरों 16 बीस में स्टार्क सबसे ज्यादा शिकार करते हैं जबकि मध्य ओवरों में उम्मीद के अनुसार विकेट नहीं ले पाते हैं स्टार्क ने शुरुआती 6 ओवर में 15 विकेट लिये हैं और उनकी एकोनॉमी रेट 9.0 की रही है वहीं 16.0 बीस ओवर के बीच स्टार्क ने 11.4 की एकोनॉमी से 11 विकेट जटके हैं डेथ ओवरों में हालांकि स्टार्क काफी महेंगे भी रहे हैं वहीं 7-15 ओवर के बीच स्टार्क ने भले ही 5 विकेट अपने नाम किये हैं लेकिन उनकी इकोनॉमी 8.4 की रही है जो पावर प्ले और डेथ ओवरों से बहतर है स्टार्क ने IPL 2044 के प्ले ओन अफ और फाइनल में भी पावर प्ले में ही कहर बर पाया था ऐसे में भारत सहित अन्य सभी टीमों को उनसे सावधान रहने की जरूरत है बड़े मैच के खिलाडी हैं स्टार्क मिचल स्टार्क ने शायद ही वह रील देखी होगी जो एक महीने पहले इंस्टाग्राम पर वाइरल हुई थी जब स्टेडियम में भारतिय बल्ले बाजों द्वारा उनकी गेंदों पर लगातार छक्के जड़े जा रहे थे इस रील में स्टार्क की गेंदबाजी का मजाक उड़ाया गया था क्योंकि वह आईपील 2024 के लीग स्टेज में काफी महेंगे साबित हुए थे हालांकि इस रील को बनाने वाले ये भूल गए थे कि स्टार्क बड़े मैचों के खिलाडी हैं और आईपील की नीलामी में उन पर इतनी बड़ी रकम इसी लिए लगी थी ऐसा नहीं है कि स्टार्क ने आईपील 2024 में ही दमदार प्रदर्शन किया उन्होंने इससे पहले भी बड़े टूर्नामेंटों के फाइनल में बड़े बनलेबाजों के विकेट चटकाए हैं अब वह मेलबर्न में खेले गए 2015 वंडे विश्व कप के फाइनल में बेहत खतरनाक ब्रेंडन मैकुलम का विकेट हो या 2023 विश्व कप का फाइनल जहां उन्होंने शुभुमन गिल और लोकेश राहुल को चलता कर भारतिय बल्लेबाजी को बैक फुट पर धकेल दिया था स्टार्क ने साबित किया कि विश्व कप या IPL जैसे बड़े टूर्नामेंट में आपको 30 विकेट लेने की जरूरत नहीं है बलकि 2 या 3 महत्वपूर्ण दिनों में अच्छा प्रदर्शन करना होता है